तो Madhya Pradesh में 10 सीटों पर कांग्रेस ने प्रत्याशियों के नामों का ऐलान किया। 8 नए चेहरे और 3 विधायक हैं जिन पर पार्टी ने दाव खेला है। अब इस सूची को जरा समझने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ इस वक्त executive editor Manoj Saini ji live जुड़ गए हैं इंदौर से। इसके साथ ही पीयूष आपको नजर आ रहे हैं, जबलपुर से अमित हमारे साथ जुड़े हैं। सबसे पहले मनोज जी, मैं आपके पास ही आना चाहूंगी, इस सूची को जरा समझाइए, आ, क्या देख पा रहे हैं आप? 8 नए चेहरे 10 में से और 3 सिटिंग जो विधायक है उन पर पार्टी ने दाव खेला है, कैसे देखा जाए इस सूची को?
देखिए, दस नाम जो जिनका आप जिक्र कर रही हैं, जो नाम हमारे सामने, यदि omkar मरकाम का हम जिक्र करते हैं तो omkar मरकाम बहुत अच्छा चेहरा है कांग्रेस की तरफ से और फग्गन सिंह कुलस्ते से उनका मुकाबला होगा। इसी तरह यदि सिद्धार्थ कुशवाहा जो वर्तमान में विधायक है सतना से, उनको भी देखते हैं तो सतना में गणेश सिंह, क्योंकि अभी हाल ही में हमने देखा कि उन्होंने चुनाव हराया विधानसभा का गणेश सिंह को, तो एक अच्छा चेहरा, जातिगत समीकरणों के आधार पर भी फिट चेहरा कहा जा सकता है, यानी बहुत मजबूत चेहरा। kamleshwar patel की हम बात करें जो सीधी से चुनाव मैदान में उतारे गए हैं, तो उनका चेहरा भी अच्छा कहा जा सकता है। तो ओवरऑल जो सूची को हम देख रहे हैं, nakul nath की तो अपनी बात है ही, nakul nath क्योंकि वो तो नाथ का गढ़ रहा है छिंदवाड़ा, जिसको लेकर भारतीय जनता पार्टी निगाहें बनाए हुई। चर्चा ऐसी है कि अगली जो सूची आएगी तो बंटी साहू वर्सेस nakul nath हो सकता है, हालांकि bjp की दूसरी सूची आना। लेकिन हम पूरी सूची को यदि देखें तो किसका मुकाबला किससे होगा, तो जो मेरे याददाश्त में है, जैसे टीकमगढ़ जाते हैं तो पंकज अहिरवार वहां से नया चेहरा है और पंकज अहिरवार बीरेंद्र खटीक के सामने खड़े होंगे। जया, बीरेंद्र खटीक छह बार से लगातार चुनाव जीते हैं, केंद्रीय मंत्री है, सामाजिक कल्याण मंत्री है और बड़ा चेहरा है, कभी उनको हार का सामना वहां से करना नहीं पड़ा, तो बहुत मजबूत कैंडिडेट bjp की तरफ से माने जा सकते हैं। लेकिन पंकज एक नया चेहरा है, स्वाभाविक है कि कुछ देखा गया होगा पंकज अहिरवार को लेकर। और इसी तरह यदि भिंड phool singh baraiya वर्सेस संध्या राय, संध्या राय भी दूसरी बार लोकसभा का चुनाव लड़ने जा रही है, उनका टिकट रिपीट हुआ है भिंड से, तो phool singh baraiya से चुनाव लड़ेंगे। फूल सिंह एक अच्छा चेहरा कहा जा सकता है, लेकिन संध्या राय भी बड़ी मजबूत कैंडिडेट मानी जाती है। इसी तरह यदि हम बढ़ते हैं, टीकमगढ़ की बात हो गई, सतना की आपसे सिद्धार्थ वर्सेस गणेश सिंह दिखाई देंगे। सीधी की बात kamleshwar patel के सामने राजेश शर्मा होंगे जो नए कैंडिडेट है, अच्छा चेहरा है और वहां जातिगत समीकरणों का बड़ा खेल होता है, कुर्मी बाहुल क्षेत्र भी कहा जाता है और ब्राह्मणों का खेल भी है, और इसलिए सीधी का जो चुनाव होगा वो भी दिलचस्प होगा, क्योंकि kamleshwar patel वहां से मंडला से यदि हम बात करते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण चुनाव है। omkar मरकाम बहुत मजबूत कैंडिडेट है, अच्छे माने जाते हैं, जनजाति के बीच में उनकी अच्छी पैठ है। और इसी तरह यदि हम आगे बढ़ते हैं, छिंदवाड़ा nakul nath की बात आपसे कर ली मैंने, देवास में राजेंद्र मालवीय, लेकिन वह महेंद्र सोलंकी जो पहले जज रहे हैं, बाद में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का दामन थमा, पिछली बार चुनाव मैदान में उतरे, इस बार फिर bjp ने उनको खड़ा किया है, तो यहाँ भी मुकाबला रोचक। राजेंद्र मालवीय के बारे में बता दूं, बेसिकली राधा किशन मालवीय के बेटे हैं, तराना से चुनाव लड़े थे 2017 में जहां तक मेरी जानकारी में है, लेकिन हार का सामना करना पड़ा था। कांग्रेस ने उनको वहां से चुनाव, उज्जैन का तराना, वहां से उनको कैंडिडेट बनाया था, लेकिन जीत नहीं पाए थे। अब उनको लोकसभा का कैंडिडेट बनाया, चूंकि उनके पिता का काफी वर्चस्व रहा, अच्छा खासा जातिगत समीकरणों के आधार पर हम देखें आरक्षित सीट है, इसलिए उनको वहां से मौका मिल गया।
जी।
इसी तरह हम खरगोन की तरफ जाते हैं तो पोरलाल खरटे या खरते यहाँ नजर आ रहे हैं, जिनका गजेंद्र सिंह से मुकाबला होगा। दूसरी बार गजेंद्र सिंह भारतीय जनता पार्टी से चुनाव मैदान में है, बहुत अच्छे कैंडिडेट bjp के हैं। और पूरन लाल के बारे में भी कहा जाता है, पूरन लाल के बारे में भी कि जाति एसटी के बीच में उनकी अच्छी पैठ है। तो कुछ सीटों पर करीब चार ऐसी सीट जो मेरी नजरों में दिखाई दे रही, यहाँ तो मुकाबला बड़ा रोचक होगा, लेकिन कुछ जगह नए चेहरे दिखाई दे रहे हैं।
अब बिल्कुल मनोज जी, मैं पीयूष के पास जाऊं, लेकिन उसके पहले जरा एक सीट जिसका आपने जिक्र किया है, टीकमगढ़, पंकज अहिरवार यहां से वीरेंद्र कुमार सामने, आ, इतने बड़े सीनियर लीडर bjp के और उनके सामने पंकज अहिरवार को उतारा जाना, कांग्रेस की आखिर क्या सोच रही होगी इसके पीछे, नए चेहरे को उतारने के पीछे की वजह क्या है और कितनी चुनौती हो सकती है यहां से bjp के प्रत्याशी के लिए? क्या आपको लगता है कि कोई बड़ी चुनौती?
देखिए, लगातार अब जब किसी कोई कैंडिडेट वहां से चुनाव जीतता है तो एक उसकी अपनी ये कहा जाए कि एंटी इनकम्बेंसी होती है, पार्टी की नहीं कहूंगा मैं, उनकी अपनी एंटी इनकम्बेंसी होती है। और जब नया चेहरा होता है तो उनको उसका लाभ मिलता है, शायद इसीलिए उनको पंकज को वहां से मौका दिया होगा। लेकिन वीरेंद्र खटीक के बारे में ये कहा जाता है, आज भी भले वो दो बार के केंद्रीय मंत्री है, लेकिन उन्होंने अपना व्यवहार नहीं बदला।
जी।
बड़े वैसे हैं, आज सड़क पर निकल जाएंगे, आपको ऑटो में बैठे मिल जाएंगे, किसी भी गाड़ी में बैठ जाएंगे, उनको कोई शौक नहीं है। तो वो उनकी सहजता, सरलता उनकी बड़ी पहचान रही।
जी।
तो पंकज क्या उससे मुकाबला करेंगे तो मुझे लगता थोड़ा कठिन होगा, बड़ा भारी चेहरा है वो। तो इस तरह से पंकज, लेकिन नया चेहरा कहीं लगा होगा कि एंटी इनकम्बेंसी उनके चेहरे को लेकर हो सकती है, लगातार जीत रहे, किसी नए चेहरे को हम सामने लाएंगे तो युवा वोटर साथ में आ जाएगा, इसलिए शायद कांग्रेस ने तमाम तरह की चीजों को, समीकरणों को
एक प्रयोग करने की कोशिश मनोज जी कह सकते हैं कि कांग्रेस ने एक दाव खेलने की कोशिश की है, एक प्रयोग करने की कोशिश की है। अब ये प्रयोग कितना सफल होगा bjp के प्रत्याशी के सामने, ये तो हमें चुनाव के समय पता चलेगा।